Hi guys, welcome back to my channel. आज हम लोग बहुत ही टेस्टी कोरमा बनाने वाले हैं, Mutton Korma. अगर आपको रेसिपी पसंद है तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे हाफ़ के जी मटन लिया है, 250 ग्राम या हाफ़ कप हमने दही लिया है। हमने लिया है 1 टेबल स्पून नमक, 1.5 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून Korma masala, 1.5 टेबल स्पून मिर्ची पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी। अब हमें एक बाउल लेना है, उसमें हमें अपना मटन ऐड कर देना है, दही ऐड करना है, सारे ड्राई स्पाइसेस ऐड कर देंगे, धनिया पाउडर, Korma masala, मिर्ची पाउडर, हल्दी, नमक, अदरक, लहसुन और हरा धनिया का हमने पेस्ट बनाया था, ये हम 2 टेबलस्पून ले लेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया। आप चाहिए जैसे 1 घंटे तक रख सकते हैं, पर हम इसे 10 ही मिनट रखेंगे। अब हमें एक प्रेशर कुकर लेना है। हम मटन को प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं आज। उसमें हम ऑयल ऐड करेंगे, करीब 2 बड़े चम्मच। ऑयल को गर्म होने देंगे। अब हम जो मटन मैरिनेट किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। और इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे हाई फ्लेम पे 5 मिनट और लो फ्लेम पे 3 मिनट तक पकाएंगे। हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाना है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। अब हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पे 3 मिनट तक पकाएंगे।
इसे ढककर पकते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमने इसमें वन ग्लास वाटर ऐड किया है। और इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें half tablespoon korma masala add करेंगे और इसकी लिड बंद कर देंगे। अब हमें हाई फ्लेम पे एक सीटी लगानी है और लो फ्लेम पे बीस मिनट तक हमें पकाना है इसे और इसका प्रेशर रिलीज़ होने तक हमें इसे रहने देना है। देखिए प्रेशर रिलीज़ हो चुका है और हमारा मटन भी अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है। अब हम इसे एक सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। देखिए हमारा tasty mutton korma recipe ready है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching our video.